suryagrahan से डरने की वजह 8 अप्रैल 2024 को लगने वाले सूर्य ग्रहण को लेकर अमेरिका से लेकर भारत के लोग टेंशन में हैं। कहा जा रहा है कि पिछले 50 सालों में यह सबसे लंबी अवधि का सूर्य ग्रहण है। सूर्य ग्रहण को लेकर लोगों के मन में कई सवाल हैं, जिसकी वजह से डर का माहौल बना हुआ है। आइए जानते हैं अमेरिका में दिखने वाले इस सूर्य ग्रहण से भारत में इतनी टेंशन क्यों है। 8 अप्रैल 2024 को साल का पहला सूर्य ग्रहण लग रहा है। इस सूर्य ग्रहण को लेकर लोगों के मन में डर का माहौल देखा जा रहा है। पिछले 50 सालों में ऐसा पहली बार हुआ है कि किसी सूर्य ग्रहण को लेकर लोगों के मन में इतना डर है। असल में इस सूर्य ग्रहण से डरने की एक वजह यह भी है कि पिछले 50 सालों में इस ग्रहण की अवधि बहुत ही लंबी है। 8 अप्रैल को रखने वाले इस सूर्य ग्रहण की अवधि 4 घंटे 25 मिनट की है। इस सूर्य ग्रहण के अगले ही दिन भारत में हिंदू नया साल और चैत्र नवरात्रि का आरंभ भी हो रहा है। आइए जानते हैं कि सूर्य ग्रहण को लेकर भारत और अमेरिका के लोग टेंशन में क्यों हैं। 8 अप्रैल को लगने वाला सूर्य ग्रहण America, Canada, England, Mexico, Ireland में नजर आएगा। अमेरिका के समय के अनुसार यह सूर्य ग्रहण दोपहर सवा दो बजे शुरू होगा। भारतीय समयानुसार सूर्य ग्रहण 8 अप्रैल की रात में नौ बजकर बारह मिनट पर शुरू होगा। वहीं खग्रास का प्रारंभ समय रात दस बजकर दस मिनट होगा, जबकि खग्रास समाप्ति का समय दो बजकर बाईस मिनट है। हालांकि भारत में यह सूर्य ग्रहण नजर नहीं आएगा, लेकिन फिर भी भारत के लोगों में इस सूर्य ग्रहण को लेकर बहुत से सवाल उठ रहे हैं। 8 अप्रैल को दिखने वाला सूर्य ग्रहण को लेकर कई लोग सोच रहे हैं कि सूर्य ग्रहण लगने से क्या पूजा पाठ जैसे मांगलिक कार्य किए जा सकते हैं, क्योंकि सूर्य ग्रहण के अगले दिन से चैत्र नवरात्रि भी शुरू हो रही है। इस कारण से नवरात्रि का व्रत करने वाले लोग टेंशन में हैं, लेकिन ज्योतिषों के अनुसार अमेरिका में लगने वाला यह सूर्य ग्रहण भारत में नजर नहीं आएगा, इसलिए भारत में सूतक काल मान्य नहीं होगा और लोग बाकी दिनों की तरह ही अपनी दिनचर्या के अनुसार काम कर सकते हैं। अमेरिका में नजर आने वाला सूर्य ग्रहण भारत में नजर नहीं आएगा, इसलिए सूतकाल भी मान्य नहीं होगा, लेकिन सूर्य ग्रहण का असर कहीं न कहीं भारत सहित पूरी दुनिया पर पड़ेगा, क्योंकि अमेरिका और कुछ देशों में छुट्टी होने से व्यापार और बाकी गतिविधियां भी कहीं न कहीं बाधित होगी। वैश्वीकरण के दौर में हर पूरी दुनिया के देश एक दूसरे से।
जुड़े हुए हैं। वहीं बड़ी संख्या में भारतीय लोग अमेरिका में नौकरियां भी करते हैं। इससे अमेरिका में रहने वाले भारतीयों के परिवारों के लिए यह suryagrahan बहुत ही डराने वाला है। इस कारण से अमेरिका में दिखने वाले suryagrahan को लेकर भारतीय भी टेंशन में हैं। suryagrahan हो या चंद्र ग्रहण, दोनों एक खगोलीय घटना है। ज्योतिष शास्त्र में दोनों ही ग्रहण का बहुत महत्व है, लेकिन आपको suryagrahan या चंद्र ग्रहण से घबराना नहीं चाहिए। suryagrahan और चंद्र ग्रहण के दौरान आपको गायत्री मंत्र का जाप जरूर करना चाहिए। वहीं suryagrahan के दौरान आप सूर्य के बीज मंत्र ओम घृणी सूर्याय नमः का जाप भी कर सकते हैं। इससे ग्रहण का दुष्प्रभाव आप पर नहीं पड़ता। 8 अप्रैल के इस suryagrahan को लेकर लोग इस इस कारण से भी टेंशन में हैं क्योंकि कोरोना महामारी के बाद यह सबसे लंबी अवधि का suryagrahan है। इस कारण से लोगों को लेकर अपनी सेहत की चिंता भी सता रही है। वैज्ञानिक दृष्टिकोण के अनुसार आपको suryagrahan नंगी आंखों से देखने से बचना चाहिए क्योंकि इससे आपकी आंखों को नुकसान हो सकता है। वहीं ज्योतिष शास्त्र में भी suryagrahan को देखना वर्जित है। इससे आंखों पर बुरा असर पड़ता है और ग्रहण का अशुभ प्रभाव भी आपके जीवन पर पड़ सकता है। suryagrahan पांच राशियों के बारे में जो suryagrahan के प्रभाव से अपने जीवन में तरक्की करेंगी और चारों तरफ से सफलता प्राप्त करेंगी। मेष और सिंह सहित पांच राशियों के लिए यह suryagrahan करियर और कारोबार में अप्रत्याशित उन्नति देने वाला माना जा रहा है। आइए देखते हैं कौन-कौन सी हैं ये पांच राशियां। अब की बार साल का पहला suryagrahan बेहद शुभ संयोग में लगने जा रहा है। मीन राशि में सूर्य और गुरु की सबसे शुभ युति बनी हुई है। सूर्य और गुरु की यह शुभ युति suryagrahan के अशुभ प्रभाव को कम करके मेष और सिंह सहित पांच राशियों के लिए suryagrahan को भाग्यशाली बना रही है। 50 साल के बाद लगने वाले सबसे लंबे suryagrahan के प्रभाव से इन राशियों के जीवन में तरक्की के द्वार खुलेंगे और आप पूरे साल खूब कमाई करेंगे। मीन राशि में लगने वाला सूर्य ग्रहण किन किन राशियों के लिए शुभ होगा, आइए जानते हैं विस्तार से। मेष राशि, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि के योग। मेष राशि के लोगों के लिए suryagrahan उनके जीवन में तरक्की और उन्नति के द्वार खोलने वाला माना जा रहा है। आपको आने वाले समय में शिक्षा प्रतियोगिता की दिशा में सफलता मिलेगी। आप कारोबार में विरोधियों से आगे निकल जाएंगे। आपके मन में सकारात्मक विचार बढ़ेंगे और आपकी सेहत भी इस वक्त बहुत अच्छी रहेगी। आपके लिए पद प्रतिष्ठा में वृद्धि के योग बन रहे हैं और आपकी आर्थिक स्थिति बेहतर होगी। मिथुन राशि।
नौकरी में प्रमोशन के योग बन रहे हैं। मिथुन राशि के लोगों के लिए यह सूर्य ग्रहण बहुत ही प्रभावशाली माना जा रहा है और आपको करियर और कारोबार में जबरदस्त सफलता हासिल होगी, आपके धन में वृद्धि होगी और आपके लिए नौकरी में प्रमोशन के योग बन रहे हैं। अगर आप कोई नया बिजनेस आरंभ करने की प्लानिंग काफी समय से कर रहे हैं तो आज कर सकते हैं। आपको निवेश में लाभ होगा। आपकी सेहत भी इस बीच बहुत शानदार होगी। सिंह राशि नौकरी और कारोबार में सफलता के योग। सिंह राशि के लोगों के लिए यह सूर्य ग्रहण आपके जीवन में बहुत ही सुखद परिणाम लेकर आने वाला माना जा रहा है। आपको कार्यक्षेत्र में सम्मान मिलेगा, आपके काम की सराहना की जाएगी और आपको कहीं से इस बीच रुका पैसा मिल सकता है। आपकी आय में जबरदस्त इजाफा होगा और आपके लिए नौकरी और कारोबार में सफलता के योग बन रहे हैं। कन्या राशि नए वाहन और मकान की डील करेंगे। कन्या राशि के लोगों के लिए साल का पहला सूर्य ग्रहण आर्थिक स्थिति में सुधार करने वाला माना जा रहा है। इस वक्त मेहनत करने वालों को मनचाही सफलता हासिल होगी और आपके परिवार में सुख समृद्धि बढ़ेगी। आप इस बीच किसी नए वाहन और मकान की डील भी कर सकते हैं। आपके दाम्पत्य जीवन में सुख की वृद्धि होगी, आपको शुभ परिणाम मिलेंगे और आपका समय परिवार के लोगों के साथ सुख के माहौल में बीतेगा। धनु राशि जीवन में तरक्की के द्वार खुलेंगे। धनु राशि वालों के जीवन में सूर्य ग्रहण बहुत ही खास माना जा रहा है। आपका परिवार के लोगों के साथ अच्छा समय कटेगा और आपके जीवन में तरक्की के द्वार खुलेंगे। सूर्य ग्रहण के बाद मां भगवती के आशीर्वाद से आपके घर कर सुख संपत्ति में वृद्धि होगी। व्यापार में आपको लाभ होगा और आपको अचानक से रुका हुआ पैसा मिलने से आपकी कई योजनाएं पूर्ण होंगी। को आप विस्तार से अपने दिमाग में बैठा लीजिए। माताएं बहनों से विशेष निवेदन है, इनकी आपको जो जो कार्य हमने बताए हैं इन पर आपको विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए और कोई भी ऐसी गलती नहीं करना चाहिए जिससे आपको पुण्य की जगह माता रानी की क्रोध का सामना करना पड़े एवं आपके घर परिवार बर्बाद होने की कगार पर आ जाए। तो आपको ऐसा भूलकर भी नहीं करना चाहिए। आपको बता दें कि Mahayog TV चैनल नहीं है बल्कि हम सब का एक परिवार है, इसलिए आप Mahayog TV चैनल की वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और एवं हर एक भारतीय नागरिकता पहुंचाएं, जिससे कि इतनी ज्ञानवर्धक जानकारी हर किसी को पहुंच सके और हर किसी इसी लाभ ही लाभ प्राप्त कर सके। एवं सभी माताएं बहनों से हम विशेष निवेदन करना चाहेंगे कि वीडियो को आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें एवं हर एक भारतीय नागरिक तक पहुंचाएं। धन्यवाद। मिलते हैं नई वीडियो में। जय माता रानी की। कमेंट बॉक्स में अवश्य ही लिखें जय जय माता रानी की।